हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? Welcome है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज की ये वीडियो बहुत ही खास होने वाली है क्योंकि इस वीडियो में मैं बहुत ही खास अपडेट के बारे में बताने वाला हूं, जो कि है आरआरबी यानी रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड की तरफ से। अब दोस्तों यहाँ पे वैकेंसी की मैं बात करूं तो 7,950 से भी ज़्यादा वैकेंसी है, जिसमें फ्रेशर्स एलिजिबल है। बहुत सारी पोस्ट इसमें आपको देखने को मिल जाएगी। अब क्या पोस्ट रहेगी इसमें, हर पोस्ट में कितनी वैकेंसी रहने वाली है, यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन और एज लिमिट का क्राइटेरिया क्या फॉलो होगा, सिलेक्शन किस बेसिस पे होगा, सैलरी कितनी मिल जाएगी, एग्जाम पैटर्न, एग्जाम कंटेंट क्या रहने वाला है और इसमें अप्लाई कैसे करना है, इन सभी चीज़ों के बारे में बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, बीच में से स्किप मत करना। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों अपडेट है आरआरबी रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड की तरफ से, जिसका सीईएन नंबर 03/2024 है। रिक्रूटमेंट बहुत सारी पोस्ट है इसमें, जैसे कि junior engineer, depot material superintendent, chemical and metallurgical assistant, chemical supervisor in research and metallurgical supervisor in research. Date of application यानी इसकी ऑनलाइन जो स्टार्ट डेट है वो है 30 जुलाई 2024 और इसमें अप्लाई करने की और पेमेंट ऑफ फीस की लास्ट डेट है 29 अगस्त 2024। इससे पहले पहले आपको यहाँ पे अप्लाई कर देना है। अब यहाँ पे मॉडिफिकेशन विंडो फॉर करेक्शंस की डेट, यानी अगर एप्लीकेशन फॉर्म में यहाँ पे कुछ करेक्शन आपको करना हो तो उसकी डेट भी यहाँ पे आपको प्रोवाइड की है। 30 अगस्त से लेके नाइन्थ एट्थ एट्थ सितंबर तक आप इसमें जो है वो अपने एप्लीकेशन फॉर्म में किसी भी तरह की कोई अगर करेक्शन करना चाहते हो तो कर सकते हो। आगे दोस्तों यहाँ पे बात करेंगे तो इसको दो मेन पोस्ट में जो है वो डिवाइड किया गया है। इन सभी पोस्ट को फर्स्ट में आएगी chemical supervisor research and metallurgical supervisor और रिसर्च। ओके, तो यहाँ पे ये पे लेवल इसमें जो रहेगा लेवल 7 का रहेगा। इसमें करीबन आपको 44,900 आपका बेसिक पे रहेगा। फिर उसमें बहुत सारे अलाउंसेस और पर्क्स बेनिफिट्स आपको जो है वो ऐड किए जाएंगे। इसमें जो एज लिमिट रहेगी वो आपकी 18 से 36 रहेगी। अब यहाँ पे इसमें 17 वैकेंसी है जो कि खाली आरआरबी गोरखपुर के लिए है। नेक्स्ट जो पोस्ट है वो है junior engineer, depot material superintendent and chemical and metallurgical assistant. ये लेवल 6 की आपको इसमें जो पे लेवल रहेगा और सैलरी जो है वो 35,400 इसमें आपको बेसिक पे मिल जाएगा। साथ ही साथ इसमें जो एज लिमिट है वो आपकी 18 से 36 रहने वाली है और इसमें वैकेंसी जो है वो 7,934 है, यानी दोनों पोस्ट मिला के जो आपकी वैकेंसी होती है वो 7,951 होती है। तो दोस्तों बहुत ही बढ़िया वैकेंसी के आंकड़े यहाँ पे, बहुत ही बढ़िया अपॉर्चुनिटी है और फ्रेशर्स यहाँ पे एलिजिबल है, तो भाई बहुत ही बढ़िया मौका है, तो अप्लाई करना मत भूलना।
अब यहाँ पे आगे दोस्तों बात करेंगे सिलेक्शन प्रोसीजर है यहाँ पे, तो सिलेक्शन प्रोसीजर ये जिसमें स्टेजेस ऑफ एग्जाम है, तो यहाँ पे दो स्टेजेस में सीबीटी होगी, स्टेज वन स्टेज टू, फिर इसके बाद आपका यहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और लास्ट में आपका मेडिकल एग्जामिनेशन। अब यहाँ पे जो भी एग्जाम रहेगी यहाँ पे सीबीटी वन और सीबीटी टू, इसमें यहाँ पे आपके नेगेटिव मार्किंग रहेगी जो कि होगी वन थर्ड, ओके, यानी वन थर्ड आपके मार्क्स जो है वो डिडक्ट होंगे हर एक रॉन्ग आंसर के लिए। तो ये बात आपको यहाँ पे ध्यान में रखनी होगी। और आपकी जो एज लिमिट है वो आपको क्रूशियल डेट उसके लिए है फर्स्ट जैन 2024, यानी फर्स्ट जनवरी 2025 तक आपकी ये एज जो है वो 36 तक होनी चाहिए, तो ही आप यहाँ पे एलिजिबल हो। अब दोस्तों यहाँ पे आगे बात करते हैं इसके कॉन्टेक्ट अस सेक्शन आपको यहाँ पे दे रखा है, जिसमें आपको यहाँ पे हेल्पलाइन नंबर भी दिए हैं और यहाँ पे ईमेल आईडी भी आपको शो हो रही होगी, तो इस पे आप कांटेक्ट कर सकते हो अगर आप, आपको इस अपडेट के रिगार्डिंग कोई भी यहाँ पे क्वायरी आती है तो। यहाँ पे मेडिकल स्टैंडर्ड्स हैं जिसकी टेबल यहाँ पे शो हो रही है, तो आप जो है वो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। यहाँ पे आपको बताया गया है कि आपकी डिस्टेंस विजन, नियर विजन जो है वो क्या होनी चाहिए, और भी यहाँ पे विजन के हिसाब से यहाँ पे और भी क्राइटेरियाज यहाँ पे आपको क्या फॉलो करने होंगे। नेक्स्ट यहाँ पे सेक्शन आता है नेशनलिटी सिटीजनशिप का, तो उसका भी सेक्शन यहाँ पे आपको शो हो रहा होगा। ये पूरी आपको डिटेल्स दे रखी है कि क्या क्या आप होने चाहिए, तो इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। आगे दोस्तों बात करेंगे यहाँ पे एज रिलैक्सेशन के बारे में, तो एस सी एस टी के लिए पाँच साल है, O B C N C L के लिए तीन साल, और भी इसमें बहुत सारे क्राइटेरियाज है, तो यहाँ पे आपको इस टेबल में शो हो रहे होंगे, आप चाहो तो इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हो। अब दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में, तो यहाँ पे केमिकल सुपरवाइजर और रिसर्च और मेटलर्जिकल सुपरवाइजर और रिसर्च के लिए यहाँ पे जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन रहेगा वो यहाँ पे आपकी डिग्री होनी चाहिए या फिर उसके इक्विवेलेंट होना चाहिए। केमिकल में अगर मेटलर्जिकल में कर रहे हो इंजीनियरिंग में, तो यहाँ पे आपकी डिग्री या फिर उसके इक्विवेलेंट आपके क्वालिफिकेशन होनी चाहिए मेटलर्जिकल में। नेक्स्ट आपका यहाँ पे है जूनियर इंजीनियर की जो पोस्ट है उसमें इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए यहाँ पे आपका डिप्लोमा तीन साल का होना चाहिए मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग से, तो आप यहाँ पे एलिजिबल हो और अप्लाई कर सकते हो। आगे यहाँ पे सिविल में है तो आपका तीन साल का डिप्लोमा सिविल में होना चाहिए, और अगर आपका मैकेनिकल में मांगा है तो मैकेनिकल में होना चाहिए। यानी जिस भी फील्ड में, जिस भी डिसिप्लिन में आपका यहाँ पे जूनियर इंजीनियर की पोस्ट है तो उसी डिसिप्लिन में आपका यहाँ पे तीन साल का डिप्लोमा होना चाहिए। अब यहाँ पे आपकी एक आ, और पोस्ट है जो कि है केमिकल एंड मेटलर्जिकल असिस्टेंट, तो उसके लिए आपका बी, आपका बैचलर डिग्री होनी चाहिए साइंस में विद फिजिक्स एंड केमिस्ट्री, जिसमें मिनिमम 45% मार्क्स आपके होने चाहिए। आगे यहाँ पे बात करेंगे डीजल इलेक्ट्रिकल के लिए, तो आपका तीन साल का डिप्लोमा होना चाहिए मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में, तो आप यहाँ पे इसमें एलिजिबल हो। और भी इसके अलावा बहुत सारे यहाँ पे आपको जूनियर इंजीनियर की सब डिसिप्लिन्स आपको यहाँ पे मिल जाएगी, जिसके लिए आपका तीन साल का डिप्लोमा जो है वो इनके इक्विवेलेंट जो फील्ड है उसमें होना चाहिए।
तो दोस्तों ये तो रही आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात। अब दोस्तों यहाँ पे बात करेंगे आगे, एज रिलैक्सेशन की बात हो गई है, एग्जामिनेशन फीस जो है वो यहाँ पे क्या रहेगी उसके बारे में बात कर लेते हैं। एग्जामिनेशन की फीस की यहाँ पे बात करें तो दोस्तों 500 रुपीज़ जो है वो आपको यहाँ पे पे करना होगा, जो कि अगर आप यहाँ पे बिलोंग करते हो, अगर S C S T, ex serviceman, female, transgender, minorities और इकोनॉमिकली बैकवर्ड क्लास हो तो आपको यहाँ पे 250 रुपीज़ फी पे करनी है और इसके अलावा के जो अदर कैंडिडेट्स हैं उनको यहाँ पे 500 रुपीज़ पे करनी है। अब यहाँ पे अगर आप फर्स्ट सीबीटी यहाँ पे अपीयर करते हो तो उसके बाद ये फर्स्ट सीबीटी जिसने अपीयर की होगी उसके बारे में बता रहा हूँ, तो उनको यहाँ पे 400 रुपीज़ जो है वो रिफंड मिलेगा। अब ये किसके लिए है, तो जो यहाँ पे 500 रुपीज़ फी पे कर रहे हैं उनके लिए है, और जो यहाँ पे एस सी एस टी और बाकी की जो मैंने स्पेशल यहाँ पे जो आ, आपकी जो कास्ट बोली है, ओके, जो कंडीशंस बोली है S C S T, ex serviceman, female, transgender, minorities और ईबीसी वालों के लिए यहाँ पे 250 रुपीज़ आपको यहाँ पे रिफंड मिलेगा इनके साइड से। अब यहाँ पे फीस ऑफ पेमेंट किस से कर सकते हैं तो उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे internet banking, debit, credit card, UPI से यहाँ पे आप इसकी पेमेंट ऑफ फीस जो है वो कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे बात करेंगे रिक्रूटमेंट प्रोसेस के बारे में। तो यहाँ पे फोर स्टेज है। फर्स्ट स्टेज में आपकी सीबीटी वन है, सेकंड स्टेज में सीबीटी टू, थर्ड स्टेज में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और फोर्थ स्टेज में यहाँ पे मेडिकल एग्जामिनेशन होगी। अब फर्स्ट स्टेज सीबीटी की बात करें तो यहाँ पे 90 मिनट्स के होंगे, ओके, और इसमें नंबर ऑफ क्वेश्चंस 100 होंगे। अब यहाँ पे क्या सब्जेक्ट्स रहेंगे तो mathematics, general intelligence, reasoning and general awareness और जनरल साइंस, ये चार सब्जेक्ट्स रहेंगे। फर्स्ट सब्जेक्ट के यानी मैथ्स के 30 क्वेश्चंस होंगे, जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग के 25, General Awareness के 15 और जनरल साइंस के यहाँ पे 30 क्वेश्चंस रहेंगे। सभी क्वेश्चन वन वन मार्क के रहेंगे, यानी 100 क्वेश्चन यहाँ पे 100 मार्क्स के रहेंगे। इसके लिए जो टाइम है वो आपको 90 मिनट्स मिलने वाला है। अब इसका अगर आपको सिलेबस चाहिए तो आपको इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन से जाके आप इसको आ, हासिल कर सकते हो। अब यहाँ पे जो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स है वो अनरिजर्व के लिए 40% है, बाकी ईडब्ल्यूएस और ओबीसी, एससी, एसटी वालों एससी के लिए 30% और एसटी के लिए यहाँ पे 25%। अब बात करते हैं नेक्स्ट सेकंड सीबीटी के बारे में। सेकंड स्टेज सीबीटी जिसमें 120 मिनट्स आपको यहाँ पे टाइम मिलेगा और यहाँ पे जो नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो है वो 150 होंगे। सब्जेक्ट्स यहाँ पे आपके पांच रहेंगे, general awareness, physics, chemistry, basics of computer and applications, basics of environment and pollution control और टेक्निकल एबिलिटीज। इन सभी में जो है वो फर्स्ट दो जो दो सब्जेक्ट्स हैं उनमें आपको 50 15 15 15 क्वेश्चंस रहेंगे और 15 15 मार्क्स के रहेंगे।
बाकी के जो बाकी दो सब्जेक्ट्स हैं, ओके, उसके लिए यहाँ पे टेन टेन क्वेश्चंस रहेंगे और टेक्निकल एबिलिटीज के यहाँ पे हंड्रेड क्वेश्चंस रहेंगे हंड्रेड मार्क्स के, यानी टोटल यहाँ पे 150 क्वेश्चंस 150 मार्क्स यहाँ पे आपको पूछे जाएंगे, जिसके लिए आपको 120 मिनट्स मिलेंगे। इसके लिए भी क्वालिफाइंग जो मार्क्स रहेंगे वो सेम रहेगा। परसेंटेज जो है अनरिजर्व के लिए ईडब्ल्यूएस के लिए 40, ओबीसी एससी के लिए 30 30 परसेंट और यहाँ पे एसटी के लिए 25 परसेंट। तो यहाँ पे अगर आप इसकी एग्जामिनेशन को इजी करना चाहते हो, इसकी एग्जामिनेशन जो भी है, इसके सिलेबस जो भी है, इसकी प्रिपरेशन की आप अगर इजी करना चाहते हो तो आप जो है वो हमारे ULTIMATE COMBO मटेरियल में एनरोल कर सकते हो, जिसमें आपको ALL-IN-ONE नोट्स और तैयारी का बूस्टर का कॉम्बो मिलेगा। इसमें आपको जो है वो नोट्स भी मिल जाएंगे, यहाँ पे वीडियो लेक्चर्स भी मिलेंगे और practice questions भी आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, जो आपको यहाँ पे इस एग्जाम में और बाकी जो गवर्नमेंट एग्जाम्स रहती है उसमें भी हेल्प करेंगे। अभी इसमें जो है वो लिमिटेड ऑफर चल रहा है, जो कि यहाँ पे स्पेशल ऑफर चल रहा है जो कि लिमिटेड टाइम के लिए है, तो ऑफर खत्म होने से पहले पहले आप इसमें एनरोल कर लेना। इसकी लिंक जो है वो आपको हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और तो और अगर आप इसकी फुल डिटेल चाहते हो, इसको अगर इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन पढ़ना चाहते हो तो इसकी लिंक भी आपको हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां पे जाके आप फुल डिटेल्स ले सकते हो। अब आगे दोस्तों यहाँ पे यहाँ पे आपका हाउ टू अप्लाई में बता देते हैं कि आपको यहाँ पे अकाउंट बनाना पड़ेगा, ओके, फिर यहाँ पे आपको बेसिक डिटेल्स फिल करनी होगी और उसी के साथ यहाँ पे आपको कुछ डॉक्यूमेंट जो होंगे वो यहाँ पे अपलोड करने होंगे। और डिटेल के लिए अगर आप डिटेल में जानना चाहते हो उसके प्रोसेस को तो इसकी जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है उसको यहाँ पे चेक कर सकते हो। अब यहाँ पे आरआरबी वेबसाइट्स की लिस्ट आपको शो हो जाएगी, तो जो भी आरआरबी जहाँ से जिस रीजन से है, जिस सिटी से है, तो उसकी यहाँ पे आपको वेबसाइट मिल जाएगी। आगे दोस्तों इसके अलावा बात करेंगे यहाँ पे verification of original documents and format of certificates. तो दो सेट्स में आपके सेल्फ अटेस्टेड कॉपीज रहेगी at the time of document verification, जिसकी लिस्ट जो है वो उसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन में आपको मिल जाएगी। काफ़ी लंबी लिस्ट है। तो दोस्तों ये पूरी अपडेट थी, इसके रिगार्डिंग हमने यहाँ पे इस वीडियो को कवर किया था यहाँ पे। तो दोस्तों आई होप कि यहाँ पे आपको सब कुछ चीज़ें जो है वो यहाँ पे समझ में आ गई होंगी। फिर भी यहाँ पे अगर आपको कुछ क्वेरी आती है तो कमेंट सेक्शन में आके कमेंट कर सकते हो, और मैंने नंबर और ईमेल आईडी भी आपको यहाँ पे प्रोवाइड किया था, तो उसमें से भी आप जो है वो डिटेल ले सकते हो। दोस्तों यहाँ पे वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर से कर देना, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर देना जो इसके लिए एलिजिबल है, और अगर आप हमारे इस चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो सब्सक्राइब भी कर देना। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।